सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। एंड यहाँ पे है मेरे पास Mi 10i, जिसको यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट 15 डेज हो गए हैं। आज की वीडियो में आपको इसका एक फुल रिव्यू यहाँ पे देने वाला हूँ और कुछ रेडमी के स्मार्टफोन के साथ कंपेयर भी करूंगा कि किस तरीके से यहाँ पे यार उसके कंपैरिजन Mi 10i यहाँ पे रहता है, चाहे पोको X3 हो या कोई और स्मार्टफोन हो। तो आज की वीडियो एंड तक जरूर से देखते रहिएगा। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर का बटन जरूर से दबा दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर किए बिना यार बिल्कुल भी मत जाना। अब देखो यार, थोड़ा सा मिक्स रिएक्शन है मेरा Mi 10i 5G के साथ। अब ये 6 और वन ट्वेंटी एट जी बी वाला वेरिएंट आपको देखने को मिलता है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। अभी आप लेकिन अमेज़न पे जाओगे तो वहाँ पे आपको ग्यारह सौ रुपये का ऑफ वाला कूपन भी देखने को मिल जाएगा, तो वो बीस हज़ार के समथिंग आपको देखने के लिए पड़ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप ऐड वगैरह देखोगे तो वहाँ पे बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये लिखा हुआ है, जो कि इक्कीस हज़ार का है, लेकिन वो सिक्स और सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट है, वो अभी तक सेल में आया ही नहीं है। तो उस वेरिएंट को तो आप भूल ही जाओ मैं कहूँगा, और वो उतना सही मुझे लगा भी नहीं। सिक्सटी फोर जी बी आप लो बाईस हज़ार में, तो इक्कीस हज़ार में अच्छी बात नहीं है। तो कंसिडर यहाँ पे हम करेंगे जो कि इसकी एमआरपी जो कि बिना डिस्काउंट के है, उस पर अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ तो स्मार्टफोन मुझे ना इतना सही नहीं लगता है। क्या क्या रीजंस है वो सब चीज़ आपको आगे बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे क्विक स्पेसिफिकेशन, 108 मेगापिक्सल का गिमिक कैमरा नहीं देखने को मिलता है, 108 मेगापिक्सल का सैमसंग का सेंसर आपको देखने को मिलेगा कैमरा का, 8 मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा, बाकी के दो दो मेगापिक्सल के आपको कैमरा मिलते हैं। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, यहाँ पे थोड़ी सी कमी मुझे लगी है। बाकी 120 हर्ट्ज की आपको नॉर्मल डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है, एमोलेड नहीं है। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा और स्नैपड्रैगन का 750G आपको 5G processor देखने के लिए इसके अंदर मिलता है। 5G के दो ही बैंड्स यहाँ पे अभी तक इसमें चालू हैं। अभी देखो हमको पता नहीं है कौन-कौन से बैंड यहाँ पे लेने वाली है कंपनी, तो अगर आप 5G ऐसा सर्च कंसिडर कर रहे हो कि 5G smartphone लेना है तो मैं कहूँगा आप इसको अभी छोड़ सकते हो, इसको सिर्फ 5G सोच के आप बिल्कुल भी मत लेना, ये स्टार्टिंग में ही आपको बता देता हूँ। बाकी अगर अभी मैं ओवरऑल आपको बात करूँ यहाँ पे, तो जो स्मार्टफोन मुझे ये है Mi 10i, थोड़ा मिक्स रिएक्शन लगा है as compare to Poco X3। मैं कहूँगा अगर आप पोको X3 पे जाना चाहते हो तो वो ज़्यादा बेटर लगता है। ऐसा क्यों है यार, देखो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले इसमें काफ़ी सही आपको देखने के लिए मिल जाती है और आउटडोर में भी काफ़ी अच्छी ब्राइट डिस्प्ले यहाँ पे हो जाती है। 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है। अब देखो सिमिलर डिस्प्ले आपको पोको X3 में भी मिलती है, तो वही थोड़ा सा डाउट है मेरा यार। अगर आपको बाईस हज़ार का फ़ोन लेना है उसमें भी सेम चीज़ मिल रही है और पंद्रह हज़ार वाले फ़ोन में भी सेम चीज़ मिल रही है डिस्प्ले में, तो आप पंद्रह हज़ार रुपये वाला लो, ज़्यादा बेटर रहेगा। उसकी डिस्प्ले कैलिब्रेशन जो है, कलर्स वगैरह, वो भी मुझे पोको X3 के ज़्यादा बेटर लगे हैं as compare to Mi 10i। 120 hertz की नॉर्मल डिस्प्ले दोनों में ही पंच होल देखने को मिलता है और पंच होल में भी कोई डिफरेंस नहीं है।
हो सकता था इसमें थोड़ा छोटा दे देते, काफ़ी बेटर रहता, लेकिन वो चीज़ आपको कोई भी डिफरेंस नहीं देगी। तो वो सिंपल सी आपको अगर स्क्रीन में बात करूं तो दोनों ही सिमिलर रहती है, ज़्यादा कोई डिफरेंस आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा। बाकी अगर बात करें ओवरऑल फ़ोन की तो ओवरऑल यार काफ़ी अच्छा है, पतला है पोको X3 से क्योंकि उसमें 6000 थाउजेंड एम एच की बैटरी है, इसमें 4800 एम एच की बैटरी आपको देखने के लिए मिलती है। तो ज़रूर से उसमें बैटरी से यार आपका बैटरी बैकअप भी बढ़ता है और ज़रूर से इसमें बैटरी बैकअप कम भी होगा और उसकी वजह से आपको यहाँ पे जो फ़ोन है ये स्लिम भी लगेगा और हल्का भी आपको मिलेगा। बाकी फॉर्म फैक्टर बड़ा दोनों का सिमिलर ही मिलता है, तो अच्छा है। इन हैंड फील इसका काफ़ी सही मुझे लगता है, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आती है। बैक में ग्लास है तो यार मैं तो कवर लगा के ही घूमता हूँ और ग्लास लुक्स जो है ना इसके काफ़ी सही है। और सिमिलर यहाँ पे पोको X3 का भी लुक है, लेकिन पोको X3 आपको देखने के लिए मिलता है प्लास्टिक में और ये भी ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे आप ले लो डिस्प्ले में या ओवरऑल आप इन हैंड फील ले लो, काफ़ी सही आपको देखने को मिल जाती है। और प्राइस रेंज को कंसीडर करें तो डिस्प्ले क्वालिटी भी आपको अच्छी मिल ही जाएगी। बाकी इसके अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर मिलता है, तो अब यहाँ पे देखो स्टीरियो स्पीकर पोको X3 में भी मिलता है, तो थोड़ी सी उम्मीद तो जरूर रहती है कि सस्ते वाले फोन से ज़्यादा बेटर होगा, लेकिन यहाँ पे यार थोड़ी अलग ही चीज़ है। इसका स्टीरियो स्पीकर इतना ज़्यादा दमदार नहीं लगता है as compare to Poco X3, और ये थोड़ा सा लाउडनेस में भी कम है और जो ओवरऑल क्वालिटी लगती है वो भी काफ़ी कम इसकी लगती है। और सिमिलर चीज़ इसकी ईयरपीस के साथ है, जिससे आप बात करते हो यहाँ पे काफ़ी डिस्टॉर्टेड साउंड यहाँ पे मुझे देखने के लिए मिला है जो कि इसमें रहता है। और नॉर्मली अगर आप Realme 7 भी ले लो उसमें काफ़ी क्लियर साउंड क्वालिटी आती है, लेकिन इसमें कोई प्रॉब्लम I guess हो सकता है मेरे यूनिट के साथ हो, लेकिन यार मुझे इसकी जो ईयरपीस की क्वालिटी है वो बिल्कुल भी सही नहीं लगी। अगर आप बाहर भी जाके कहीं बात करते हो तो उसमें भी लाउडनेस थोड़ी सी भी कम यहाँ पे लगती है, थोड़ी सी और होती तो काफ़ी सही रहता। बाकी आपको इसमें भी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने के लिए मिलता है, ईजिली लॉक अनलॉक हो जाता है, नो सच इशू। आप टैप करके के भी इसको अनलॉक करने वाला कर सकते हो या सिंपल टच करके भी आप इसको अनलॉक करने वाला लगा सकते हो, उसमें भी कोई इशू नहीं आता है। बाकी अब यहाँ पे बात करें परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन का 750G का प्रोसेसर मिलता है। अब as compare to Poco X3 आपको कोई एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस नहीं मिलती है कि बहुत ज़्यादा फास्ट आपको लगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा बहुत आपको ज़रा सी डिफरेंस ज़रा से मिल जाएगा, लेकिन अगर आप गेमिंग के लिए भी सोच रहे हो तो उसमें भी कहीं भी कोई भी सेटिंग्स में डिफरेंस नहीं मिलता है। और इसमें भी सिमिलर सेटिंग होती है जैसे पोको X3 में होती है, दोनों में ही सिमिलर सब चीज़ आपको चलती हुई मिलती है। तो अच्छा है यार परफॉर्मेंस के मामले में कोई दिक्कत नहीं है, बस ये 5G है इसलिए थोड़ा सा आपको ये जो एक्सपेंसिव ज़्यादा रहता है ये प्रोसेसर। बाकी सब चीज़ यार सिमिलर मुझे लगी है एज स्नैपड्रैगन के सेवन थर्टी टू जी या seven thirty G, similar performance type आपको इसके अंदर मिलती है। लिटिल बिट आपको शटर्स वगैरह भी इसके अंदर मिलेंगे, वो मेनली रीज़न MIUI के चक्कर में है, और दूसरा रीज़न है कि यार ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज आपको बार बार चेंज होता रहता है, हर टाइम पे ये कांस्टेंट 120 हर्ट्ज नहीं रहता है, तो ये एडेप्टिव डिस्प्ले यहाँ पे करी गई है जिससे बैटरी में भी इंक्रीमेंट मिलता है। अगर बात करें बैटरी तो 4800 की इसमें मिलती है और उस हिसाब से मैं कहूँगा बैटरी बैकअप काफ़ी सही है, क्योंकि अब ये 120 हर्ट्ज हर टाइम नहीं रहता है, तो इसमें आपको battery backup six to seven hours का ईजिली इसके अंदर देखने के लिए मुझे मिल गया है। और अच्छा है यार, आपको डिस्प्ले व्यूइंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा है, मूवीज़ वगैरह देखोगे उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो ये भी चीज़ काफ़ी सही हो जाती है। एंड हाँ, इसको चार्जिंग में सिर्फ वन आवर लगते हैं, काफ़ी फास्ट चार्ज हो जाता है। 33 वॉट का चार्जर आपको इन द बॉक्स मिलता है, एक काफ़ी अच्छी चीज़ है और काफ़ी फास्ट चार्ज हो जाता है, तो कोई दिक्कत चार्जिंग में भी आपको बिल्कुल नहीं आती है। अब यहाँ पे बात करें जो अगली चीज़ आती है, मेन इसका पॉइंट है जो कि है 108 मेगापिक्सल का कैमरा। कैमरा कैसा है, तो अगर मैं बात करूं एज कंपेयर टू 64 मेगापिक्सल जो आपको पोको X3 में देखने को मिल जाता है, डेफिनेटली आपको अच्छा यहाँ पे डिटेल्स मिलेगी। लेकिन डिटेल्स कब आप यहाँ पे देखोगे, जब आप जूम करोगे अपने फोटोज को। अगर आप नॉर्मल कोई भी फोटो देखोगे तो उसके बीच में 64 मेगापिक्सल और 108 मेगापिक्सल के बीच में तो आपको ऐसी कोई खास चीज़ नहीं पता चलेगी। अब इसका यार 108 मेगापिक्सल कैमरा कोई ओवर टॉप वाला नहीं है, जैसे कि आप मून की फोटोज़ वगैरह ले सको, वैसा बिल्कुल भी नहीं मिलता है। लेकिन हाँ यार, ऐसा ज़रूर है अगर आप 108 मेगापिक्सल में फोटोज़ क्लिक करते हो और कंपेयर करते हो 64 मेगापिक्सल के साथ जूम करके, तब आपको थोड़ी सी डिटेल्स ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी। बाकी कोई भी फर्क आपको इसके अंदर नहीं मिलता है, ये चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूं। ओवरऑल ठीक ठाक कैमरा भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। इंडोर आउटडोर में भी फोटोज़ वगैरह अच्छी आ जाती हैं, बस थोड़ा कलर्स वगैरह में यहाँ पे सही नहीं रहता है ये, थोड़ा आपको यहाँ पे वार्मेस्ट टोन ज़्यादा देखने के लिए मुझे इसमें मिली है। और कभी कभी यार इसमें मैंने देखा है कि पिंक टिंट का भी इशू मेरे कैमरा के साथ आ रहा है। अब ये और किसी के साथ है कि नहीं I don't know, लेकिन मेरे साथ ज़रूर से ये देखने के लिए मिला जब मैंने 108 मेगापिक्सल में कैमरास में फोटो क्लिक करी है। बाकी डे में इंडोर में काफ़ी अच्छी क्वालिटी में पिक्चर्स आ जाती हैं। और इसका जो नॉर्मल आप फोटोज लोगे ना, जो उसका बैकग्राउंड ब्लर है, बोका है, वो भी काफ़ी अच्छा नेचुरल सा आ जाता है without even using portrait mode, तो वो भी काफ़ी सही रहता है। बात करें यहाँ पे यार अल्ट्रा वाइड कैमरा की, तो यहाँ पे देखो पोको X3 से आपको डाउनग्रेड मिलेगा। पोको X3 में 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है, इसमें सिर्फ 8 मेगापिक्सल का आपको मिलेगा और वो भी डिसेंट है। 8 मेगापिक्सल की मुझे यार जो कलर्स वगैरह हैं वो काफ़ी बेटर लगे हैं as compare to 108 megapixel camera. इसमें स्काई का कलर भी काफ़ी अच्छे से रिटेन करके रखा है। लेकिन हाँ, अगर आप पोको X3 से कंपेयर करोगे तो इसमें डिटेल्स वगैरह आपको काफ़ी कम मिलेगी और पोको X3 वाला काफ़ी सही तेरह मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और उसमें जो कलर शिफ्ट है वो भी काफ़ी कम होता है। अगर आप 64 मेगापिक्सल से 13 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड में आते हो, कलर शिफ्ट काफ़ी कम रहता है। इसमें थोड़ा सा कलर शिफ्ट भी मैंने यहाँ पे नोटिस करा है, 108 मेगापिक्सल से 8 मेगापिक्सल में आपको मिलेगा। बाकी टू टू मेगापिक्सल के मैक्रो और यार वो दूसरा सेंसर जो है डेप्थ वाला कोई काम का नहीं है, तो उसको हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे। एंड अगर बात करेंगे फ्रंट में तो 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा आपको मिलता है। इतना ज़्यादा मुझे खास नहीं लगा। आउटडोर में तो ठीक ठाक फोटोज आ जाती है, लेकिन ओवर शार्प कर देता है फोटोज वगैरह को।
इंडोर में थोड़ी सी मुझे क्वालिटी में कमी लगी। अब यहाँ पे यार पोको एक्स थ्री इंडोर में काफ़ी अच्छे से काम करता है। अब I don't know इसमें क्या प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर की इसको थोड़े अपडेट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है और एक दो सॉफ्टवेयर अपडेट आया भी है। अब ज़रूरत थी लेकिन उसमें डाउनग्रेड करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि अपडेट के बाद यार एंतुतु का स्कोर पहले आपको थ्री लाख समथिंग मिलता था, उसके अपडेट आया एक दो, उसके बाद से two lakh eighty eight thousand something हो गया है, तो थोड़ा सा डाउनग्रेड हो गया है। बाकी कैमरा वगैरह में कोई इंप्रूवमेंट तो नहीं देखने के लिए मिला मुझे अपडेट के बाद, जिसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। इवन वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको फोर के में इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन की ज़रूरत है, वो भी नहीं देखने के लिए मिलता है। तो काफ़ी जगह पे यहाँ पे इंप्रूवमेंट की अभी फ़िलहाल ज़रूरत पड़ेगी, जो कि अभी नहीं हुआ है। अब देखो मी की सीरीज़ यहाँ पे यार कहूँगा थोड़ी प्रीमियम सीरीज़ में आती है, उस टाइप का फील मुझे ना यार दिल से इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं आया। मैं अगर कंसिडर करूँगा कि पोको एक्स थ्री है उस प्राइस रेंज में, तो मैं पोको एक्स थ्री को ईजिली जाके ले लूँगा, इसको नहीं लूँगा। अब आके आगे बात करें तो उसके अंदर आपको एम आई यू आई मिलता है। अब एड्स वगैरह तो इसके अंदर नहीं आते हैं, लेकिन आपको प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स काफ़ी सारे इसमें मिलते हैं, करीबन नौ के समथिंग थे, सबको आप डिलीट कर सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। बाकी प्राइवेसी का इशू जो था वो रहेगा ही, आपको नोटिफिकेशन आते ही रहेंगे, नोटिफिकेशन यानी गेट ऐप्स वगैरह के, कुछ और भी शाओमी के जो इनबिल्ट एप्लीकेशन है उनके नोटिफिकेशन आते रहते हैं, आप उनको म्यूट कर सकते हो, हालांकि कोई इशू इसमें ज़्यादा नहीं है। लेकिन बाकी मी यू आई अब मैं थोड़ा पक गया हूँ, मी यू आई ट्वेल्व ना इतना ज़्यादा स्मूथ बिल्कुल भी नहीं है, चाहे कोई भी फ़ोन ले लो, किसी में ना किसी सब में शटर यू आई लैग करता ही है, कहीं ना कहीं आपको थोड़े बहुत लैग्स वगैरह देखने को मिल ही जाते हैं, वो इसके साथ भी इशू है। और इसके साथ रैम मैनेजमेंट का भी इशू है, और सिक्स जी बी में से यार कभी कभी एक जी बी से भी नीचे यहाँ पर रैम मैनेजमेंट बचती है और ऐप काफ़ी जल्दी किल हो जाते हैं। बैकग्राउंड में तो ऐप बचते ही नहीं है यार। आप मेरा Redmi Note 8 Pro के साथ कंपैरिजन जाके देख लो या Realme 7 के साथ जाके देख लो, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप उसमें डिफरेंस देख पाओगे कि कितना बेकार पुअरली ऑप्टिमाइज है MIUI 12 फिलहाल के लिए। बाकी अब फाइनल क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि अगर बाईस हज़ार में आपको ये मिल रहा है Mi 10i 5G, तो क्या आप इस टाइम पे कंसिडर करोगे इसको? क्या मैं आपको बोलता हूँ कि कंसिडर कर लो? तो सीधा सा मेरा जवाब रहेगा यार फिलहाल के लिए आप इसको कंसिडर मत करो। अगर आपको यहाँ पे जो बाईस हज़ार में मिल रहा है तो उस प्राइस रेंज में बिल्कुल मैं नहीं कहूँगा कि आप कंसिडर करो। अगर आपको ये सस्ते में मिल रहा है, दो हज़ार लेस में मिल रहा है, तो ज़रूर से आप इसको कंसिडर कर सकते हो। उस टाइम पे ये काफ़ी सही डील है। और यहाँ पे मैं आपको मना कर रहा हूँ कि आप अब ट्वेंटी टू थाउजेंड में मत लो, क्योंकि यार अभी आने वाले दिनों में काफ़ी सारे नए नए स्मार्टफोन आने वाले हैं। अब यार ये देखो चाइना में रेडमी सीरीज़ के अंदर आया था, अब यहाँ पे मी सीरीज़ में लॉन्च कर दिया है। ये थोड़ी सी गलती उन्होंने करी है, अगर रेडमी सीरीज़ में ही करते और दाम अट्ठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार, बीस हज़ार तक भी रखते, official price six one twenty eight G B का काफ़ी किलर फ़ोन यहाँ पर रहता। लेकिन फिलहाल के लिए तो जैसा मैंने यहाँ पे पाया है कि आप अभी बाईस हज़ार में इसको कंसिडर मत करो। अगर आपको बीस हज़ार तक में ये मिल रहा है तो आप ज़रूर से कंसिडर इसको कर सकते हो। और कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना। फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में, till then take care, bye bye.